साथियों, JAIBHIM, जय भारत, जय संविधान। मैं बहुजन दस्तक से गौतम रत्ना और आज हम बात कर रहे हैं रतन नवल टाटा जी के बारे में, जो इस देश के लिए इतना बड़ा त्याग उनका रहा है और एक मुकाम हासिल किया। उनकी पूरी लाइफ को मैं आपके सामने प्रेजेंट करने जा रहा हूं। नवल रतन टाटा 28 दिसंबर 1937, 9 अक्टूबर 2024 एक भारतीय उद्योगपति और परोपकारी व्यक्ति थे। उन्होंने 1991 से 2012 तक टाटा समूह और टाटा सन्स के अध्यक्ष के रूप में कार्य किया। उन्होंने अक्टूबर 2016 से फरवरी 2017 तक अंतरिम अध्यक्ष का पद संभाला। 2008 में उन्हें भारत का दूसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्म भूषण मिला। रतन को इससे पहले 2000 में तीसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्म भूषण मिला था। रतन टाटा नवल टाटा के बेटे थे, जिन्हें टाटा समूह के संस्थापक जमशेदजी टाटा के बेटे रतनजी टाटा ने गोद लिया था। उन्होंने Cornell University College of Architecture से आर्किटेक्चर में स्नातक की डिग्री हासिल की। वे उन्नीस सौ बासठ में टाटा समूह में शामिल हुए और टाटा स्टील की दुकान से शुरुआत की। बाद में उन्होंने उन्नीस सौ इक्यानवे में जेआरडी टाटा के सेवानिवृत्त होने पर टाटा सन्स के अध्यक्ष के रूप में कार्यभार संभाला। उनके कार्यकाल के दौरान टाटा समूह ने Tetley, Jaguar, Land Rover, Corus का अधिग्रहण किया ताकि टाटा को एक बड़े पैमाने पर भारत में केंद्रित समूह से वैश्विक व्यवसाय में बदला जा सके। अपने जीवन काल में टाटा ने 30 से अधिक स्टार्टअप में निवेश किया, मुख्य रूप से व्यक्तिगत क्षमता में, जिनमें से कुछ उनकी निवेश कंपनी के माध्यम से थे। रतन टाटा का जन्म ब्रिटिश राज के दौरान बॉम्बे, अब मुंबई में 28 दिसंबर 1937 को एक पारसी जोरास्ट्रियन परिवार में हुआ था। वे नवल रतन टाटा जो सूरत में पैदा हुए थे और बाद में टाटा परिवार में गोद लिए गए और सुन्नू टाटा समूह के संस्थापक जमशेदजी टाटा की भतीजी के पुत्र थे। टाटा के जैविक दादा होरमांस जी टाटा खून के रिश्ते से टाटा परिवार के सदस्य थे। 1948 में जब टाटा 10 वर्ष के थे, उनके माता-पिता अलग हो गए और बाद में उनका पालन पोषण नवाज भाई टाटा, उनकी दादी और रतन जी टाटा की विधवा ने किया और उन्हें गोद ले लिया। उनका एक छोटा भाई जिम्मी टाटा और एक सौतेला भाई नोएल टाटा था, जो नवल टाटा की अपनी सौतेली मां सिमोन टाटा से दूसरी शादी से थे। इसके बाद उन्होंने मुंबई के कैथेड्रल और जॉन कॉनन स्कूल, शिमला के बिशप कॉटन स्कूल और न्यूयॉर्क शहर के रिवरडेल कंट्री स्कूल में अपनी पढ़ाई जारी रखी, जहां से उन्होंने 1955 में स्नातक किया। हाई स्कूल के बाद टाटा ने कॉर्नेल विश्वविद्यालय में दाखिला लिया, जहां से उन्होंने उन्नीस सौ बासठ में वास्तुकला में स्नातक की डिग्री हासिल की। कॉर्नेल में रहते हुए टाटा अल्फा सिग्मा फी बिरादरी के सदस्य बन गए। 2008, 2008 में टाटा ने कॉर्नेल को 50 मिलियन का उपहार दिया, जो विश्वविद्यालय के इतिहास में सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय दाता बन गया। 1961 में टाटा की मुलाकात आर्किटेक्ट ए किसी जॉन से हुई, जिन्होंने कॉर्नेल में आर्किटेक्चर डिजाइन क्रिटिक के तौर पर तीन हफ्ते बिताए। कॉर्नेल की पढ़ाई पूरी करने के बाद टाटा कुछ समय के लिए लॉस एंजलिस जोन्स की फर्म्स जोन्स एंड एमन्स में शामिल हो गए। जब टाटा लॉस एंजलिस में बसने की योजना बना रहे थे तो उन्हें उनके नाना ने भारत वापस बुला लिया। भारत लौटने के बाद टाटा को आईबीएम से एक प्रस्ताव मिला। जेआरडी ने टाटा से टाटा समूह को अपना बायोडाटा जमा करने और आईबीएम में काम करने के बजाय टाटा टाटा समूह में शामिल होने के लिए कहा। टाटा ने उन्नीस सौ बासठ में टाटा समूह में एक प्रबंधन प्रशिक्षु के रूप में प्रशिक्षु के रूप में शुरुआत की। उनका पहला काम जमशेदपुर में टेलको, अब टाटा मोटर्स में था। 1977 के दशक में रतन टाटा को टाटा समूह में प्रबंधकीय पद दिया गया। उन्होंने अपनी सहायक company national radio and electronics Nelco का कायाकल्प करके शुरुआती सफलता हासिल की, लेकिन आर्थिक मंदी के दौरान इसे ध्वस्त होते देखा। तो इक्यानवे में जेआरडी टाटा ने टाटा सन्स के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया और उन्हें अपना उत्तराधिकारी नाम, नामित किया। शुरुआत में टाटा को विभिन्न सहायक कंपनियों के प्रमुखों से बड़े प्रतिरोध का सामना करना पड़ा, जिन्हें वरिष्ठ टाटा के कार्यकाल में काफी हद तक परिचालन स्वतंत्रता मिली हुई थी। जवाब में टाटा ने सत्ता को मजबूत करने के लिए कई नीतियां लागू की, जिनमें सेवानिवृत्ति की आयु का कार्यान्वयन, सहायक कंपनियों का सीधे समूह कार्यालय को रिपोर्ट करना और सहायक कंपनियों से टाटा समूह ब्रांड के निर्माण में अपने लाभ का यो, अपने लाभ का योगदान करने की आवश्यकता शामिल थी। टाटा ने नवाचार को प्राथमिकता दी। टाटा ने 21 वर्षों तक टाटा समूह का नेतृत्व किया। इस दौरान राजस्व 40 गुना से अधिक बढ़ा और लगभग 50 गुना से अधिक बढ़ा। जब उन्होंने कंपनी की कमान संभाली तो बिक्री में मुख्य रूप से कमोडिटी कमोडिटी की बिक्री शामिल थी, लेकिन उनके कार्यकाल के अंत में अधिकांश बिक्री ब्रांडों से हुई।
उन्होंने टाटा टी को टेटली का अधिग्रहण करने, टाटा मोटर्स को जगुआर लैंड रोवर का अधिग्रहण करने और टाटा स्टील को कोरस का अधिग्रहण करने के लिए कहा। इन अधिग्रहणों ने टाटा को एक बड़े पैमाने पर भारत में केंद्रित समूह से वैश्विक व्यवसाय में बदल दिया, जिसमें पैंसठ परसेंट से अधिक राजस्व अंतर्राष्ट्रीय स्तर तक संचालन और बिक्री से आता था। उन्होंने डीजल टाटा इंडिका की शानदार सफलता के बाद टाटा नैनो कार के विकास की अवधारणा भी बनाई और उसका नेतृत्व किया, जिसने कारों को औसत भारतीय उपभोक्ता की पहुंच में आने वाली कीमत पर लाने में मदद की। टाटा मोटर्स ने गुजरात के साणंद प्लांट में टैगोर टिगोर इलेक्ट्रिक वाहनों का पहला बैच शुरू किया है, जिसे टाटा ने भारत के इलेक्ट्रिक सपने को तेजी से आगे बढ़ाने के रूप में वर्णित किया है। पिछहत्तर वर्ष की आयु पूरी करने पर रतन टाटा ने 28 दिसंबर 2012 को टाटा समूह में अपना, अपनी कार्यकारी शक्तियों से इस्तीफा दे दिया। उनके उत्तराधिकारी को लेकर नेतृत्व संकट ने मीडिया की गहन जांच को आकर्षित किया। कंपनी के निदेशक मंडल और कानूनी विभाग ने उनके उत्तराधिकारी साइरस मिस्त्री को नियुक्त करने से इनकार कर दिया, जो टाटा के रिश्तेदार और शापूरजी पल्लोनजी समूह के पल्लोनजी मिस्त्री के बेटे थे, जो टाटा समूह के सबसे बड़े व्यक्तिगत शेयर धारक थे। 24 अक्टूबर 2016 को साइरस मिस्त्री को टाटा सन्स के अध्यक्ष पद से हटा दिया गया और रतन टाटा को अंतरिम अध्यक्ष बनाया गया। उत्तराधिकारी खोजने के लिए एक चयन समिति बनाई गई, जिसमें टाटा भी सदस्य के रूप में शामिल थे। 12 जनवरी 2017 को नटराजन चंद्रशेखरन को टाटा सन्स का अध्यक्ष नियुक्त किया गया। यह पद उन्होंने फरवरी 2017 में ग्रहण किया। फरवरी 2017 में मिस्त्री को टाटा सन्स के निदेशक पद से हटा दिया गया था। बाद में बाद में दिसंबर 2019 में national company law appellate tribunal ने पाया कि साइरस मिस्त्री को टाटा सन्स के अध्यक्ष पद से हटाना अवैध था और उन्हें फिर से बहाल करने का आदेश दिया। एक अपील पर भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने साइरस मिस्त्री की बर्खास्तगी को बरकरार बरकरार रखा। टाटा ने अपनी खुद की संपत्ति से कई कंपनियों में निवेश भी किया था। उन्होंने भारत की प्रमुख ई कॉमर्स वेबसाइटों में से एक स्नैपडील में निवेश किया था। जनवरी 2016 में उन्होंने ऑनलाइन प्रीमियम भारतीय चाय विक्रेता।
टी बॉक्स और डिस्काउंट कूपन कैशबैक वेबसाइट के कैशकारो डॉट कॉम में निवेश किया। उन्होंने भारत में शुरुआती और बाद के चरण की दोनों कंपनियों में छोटे निवेश किए थे, जैसे ओला कैब्स में लगभग जीरो पॉइंट नाइन फाइव करोड़। अप्रैल 2015 में यह बताया गया कि टाटा ने चीनी स्मार्टफोन स्टार्टअप श्योमी में हिस्सेदारी हासिल कर ली है। 2016 में उन्होंने नेस्टवे में एक ऑनलाइन रियल एस्टेट पोर्टल में निवेश किया, जिसने बाद में ऑनलाइन रियल एस्टेट पालतू देखभाल पोर्टल डॉग स्पॉट शुरू करने के लिए जेनिफाई का अधिग्रहण किया गया। टाटा ने अंतर पीढ़ीगत मित्रता को प्रोत्साहित करने के लिए वरिष्ठ नागरिकों के लिए भारत का साथी स्टार्टअप गुड फेलो भी लॉन्च किया। साथियों, रतन टाटा को मिले अवार्डों की एक बहुत बड़ी लंबी फेरिस्त है, एक लंबी लिस्ट है जो हम आपको बताने जा रहे हैं। रतन टाटा को 2000 में पद्म भूषण और 2008 में पद्म विभूषण मिला, जो भारत सरकार द्वारा दिया जाने वाला तीसरा और दूसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। टाटा को महाराष्ट्र में सार्वजनिक प्रशासन में उनके काम के लिए 2006 में महाराष्ट्र भूषण और असम में कैंसर देखभाल को आगे बढ़ाने में उनके योगदान के लिए 2021 में असम वैभव जैसे विभिन्न राज्य नागरिक सम्मान भी मिले। अन्य पुरस्कार में शामिल हैं नाम पुरस्कार देने वाले संगठन संदर्भ 2001 में मानद doctor of business administration Ohio State University, 2004 medal of the Oriental public Republic of Uruguay Uruguay पुरस्कार। साथियों, मैं आपको बताने जा रहा हूं जो रतन टाटा को मिले अवार्डों की एक बड़ी लंबी लिस्ट है। रतन टाटा को 2000 में पद्म भूषण और 2005, यार दोबारा शुरू करना पड़ेगा यार, तुम बैठ जाओ यार, पांच मिनट ना बैठा जा रहा यार तुमसे यार, कैमरा भी बंद हो जाता है यार बीच में कई बार। शुरू में ले जाओ, बताया था वो, खाली उसको बैक कर दो ना बस, बस शुरू करके और ऑन एक मिनट, जब मैं रतन टाटा बोलूंगा तब से शुरू करना बस, बस, और उस बार कैमरे पे चले जाना। साथियों, रतन टाटा जी को मिले अवार्डों की एक बहुत बड़ी लंबी फेरिस्त है जो मैं आपको बताने जा रहा हूं। रतन टाटा को 2000 में पद्म भूषण और 2008 में पद्म विभूषण मिला, जो भारत सरकार द्वारा दिए जाने वाला तीसरा और दूसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। टाटा को महाराष्ट्र में सार्वजनिक प्रशासन में उनके काम के लिए 2006 में महाराष्ट्र भूषण, असम में कैंसर देखभाल को आगे बढ़ाने में उनके योगदान के लिए 2021 में असम वैभव जैसे विभिन्न राज्य नागरिक सम्मान भी मिले। अन्य पुरस्कारों में शामिल हैं नाम पुरस्कार देने वाले संगठन और संदर्भ में मैं आपको बताने जा रहा हूं। 2001 में मानद doctor of business administration Ohio State University, 2004 medal of the Oriental Republic of Uruguay Uruguay सरकार, मानद doctor of technology Asian Institute of Technology, 2005 में international distinguished achievement award B'nai B'rith International, मानद doctor of science University of Warwick, 2006 मानद डॉक्टर ऑफ साइंस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास। विज्ञान और प्रौद्योगिकी की प्रेरणा और मान्यता के लिए जिम्मेदार पूंजीवादी पुरस्कार 2007 मानद fellowship London School of Economics and Politics Political Science, Carnegie Medal of Philanthropy Carnegie Endowment for International Peace, 2008 मानद डॉक्टर ऑफ लॉ कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय, मानद डॉक्टर ऑफ साइंस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मुंबई, मानद डॉक्टर ऑफ साइंस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान खड़गपुर, मानद नागरिक पुरस्कार सिंगापुर सरकार द्वारा, मानद fellowship the Institution of Engineering and Technology, प्रेरित नेतृत्व पुरस्कार द परफॉर्मेंस थिएटर 2009, मानद Knight Commander of the Order of the British Empire Queen Elizabeth द्वारा। 2008 के लिए इंजीनियरिंग में life time contribution award Indian National Academy of Engineering, Italy गणराज्य सरकार के ऑर्डर ऑफ मेरिट के ग्रैंड ऑफिसर 2010 मानद डॉक्टर ऑफ लॉ कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय एंड हेडियन पुरस्कार विश्व स्मारक निधि, Oslo Business for Peace award Business for Peace Foundation.
Legend in leadership award Yale विश्वविद्यालय, मानद डॉक्टर ऑफ लॉ पेपरडाइन विश्वविद्यालय, business for peace award business for peace foundation, business leader of the year the Asian awards 2012 मानद fellow royal academy of engineering, doctor of business उपाधि न्यू साउथ वेल्स विश्वविद्यालय, grand cordon grand cordon of the order of the rising sun Japan सरकार, life time achievement award Rockefeller foundation 2013 विदेशी सहयोगी नेशनल एकेडमी ऑफ इंजीनियरिंग। दशक के परिवर्तनकारी नेता भारतीय मामले भारत नेतृत्व सम्मेलन, अर्नस्ट एंड यंग उद्यमी अर्नस्ट एंड यंग उद्यमी of the year life time achievement Ernst and Young, मानद doctor of business practice Carnegie Mellon विश्वविद्यालय 2014 मानद डॉक्टर ऑफ बिजनेस सिंगापुर प्रबंधन विश्वविद्यालय, शाजी रतन पुरस्कार बड़ौदा प्रबंधन संघ, मानद knight grand cross of the order of the British Empire GBE महारानी एलिजाबेथ द्वितीय, मानद doctor of laws York university Canada 2015 मानद doctor of automotive engineering Clemson university, Sayaji Ratan पुरस्कार Baroda management association honoris causa HEC Paris 2016 commander of the legion of honour France सरकार 2018 मानद doctor in engineering Swansea university 2022 मानद doctor of literature HSNC university 2023 मानद officer of the order of Australia king Charles 2023 Maharashtra Udyog Ratna Maharashtra सरकार। तो साथियों, ये रतन टाटा के ऊपर हमारा ये एपिसोड बनाने का मकसद खास तौर से बहुजन समाज के उन लोगों के लिए भी है जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं या बिजनेस में हैं, जो जिन्होंने बाबा साहब के RESERVATION से आकर के एक मुकाम हासिल किया।
और वो भी कोई इतने बड़े मतलब ये मेहनत है उनकी, कोई एक, एकदम नहीं कि भाई उनको पैदा होते ही सब कुछ मिल गया। उनके उनके ज़िंदगी में भी स्ट्रगल रहा होगा। और कहीं भी आपने आज तक रतन टाटा के बारे में किसी से आपने ये नहीं सुना होगा कि जिस तरह से आज अडानी और अंबानी के नाम गिने जाते हैं उस तरह के उसमें, तो मैं समझता हूँ कि इस रतन टाटा जी जैसे शख्सियत से एक सीख लेना चाहिए, जिन्होंने भारत के अंदर न कभी जाति, न कभी धर्म, न किसी सरकार के आगे झुकने का कोई काम किया, ना कभी किसी जातीय धर्म के प्रति कट्टरता आपने देखी होगी। और ऐसे ऐसे एग्जाम्पल उनके ज़िंदगी के टाटा रतन जी के हैं कि जिस तरह से उन्होंने जो छोटी कार जो शुरू की, उसमें एक जब स्कूटर पे एक परिवार को देखा धक्का लगाते हुए, तो उन्होंने नैनो कार को डिज़ाइन किया कि एक एक छोटे से गरीब आदमी को भी कार रखने का एक सपना साकार हो सके। बहुत सारे ऐसे काम हैं जो हमने बताने की कोशिश की आपको। तो ऐसे शख्सियतों से सीख लेकर के हमारे बहुजन समाज के लोगों को भी आगे बढ़ना चाहिए और ऐसे शख्सियतों से प्रेरणा लेनी चाहिए। और उनके जो सोशल मीडिया से जो लोगों ने उनके बारे में कमेंट्स किए हैं, वो भी मैं आपको दिखा रहा हूँ अपने वीडियो के अंदर। और उनकी अंतिम यात्रा में, जो कि एक ना तो कोई पॉलिटिकल इंसान नहीं थे, एक इंडस्ट्रियलिस्ट थे, एक सोशल एक्टिविस्ट भी उनको कहा जा सकता है, क्योंकि उन्होंने समाज के हर उस तबके के लिए काम करने की कोशिश की है, किया है। तो कई हजारों लोग उनके अंतिम यात्रा में वहाँ उनके दर्शन करने पहुँचे, उनको श्रद्धांजलि देने के लिए पहुँचे। एक बहुत बड़ी बात है। इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ। JAIBHIM, जय भारत, जय संविधान। और ख़ास तौर से एक बात हमारे चैनल के बारे में ज़रूर आप याद रखिए, कोई भी एट्रोसिटी अगर बहुजन समाज या महिलाओं पर हो तो हमारे चैनल पर नंबर दिए हुए हैं, आप ज़रूर हमें कॉल करें ताकि हम उसमें आ, उसमें उनको न्याय दिलाने में कुछ मदद कर सकें। और साथ में क्योंकि चैनल चलाने के लिए एक बहुत बड़ा खर्चा होता है, तो अगर हो सके तो आप आर्थिक सहयोग भी करें। धन्यवाद साथियों।
हमारे चैनल लाइक, सब्सक्राइब मत भूलिएगा।
बहुजन दस्तक को शेयर, देखना JAIBHIM, जय संविधान, धन्यवाद।
जय भारत, नमो बुद्धाय।
चैनल आर्थिक समस्या से गुजर रहा है। अगर आप बहुजन समाज में बाबा साहेब AMBEDKar और तथागत बुद्ध की विचारधारा को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाना चाहते हैं तो हमें आर्थिक सहयोग प्रदान करें, ताकि हम अपने चैनल के माध्यम से देश विदेश में समता, बंधुता, एकता और संवैधानिक अधिकारों को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचा सकें। आप अपनी सहायता राशि नीचे लिखे खाते में जमा करा सकते हैं। खाता धारक गौतम रत्ना, खाता संख्या तीन एक छः नौ पाँच सात छः आठ छः पाँच एक, I F S C code S B I N शून्य शून्य छः शून्य तीन तीन छः, बैंक भारतीय स्टेट बैंक। आप हमारे बैंक खाते का विवरण स्क्रीन पर भी देख सकते हैं।
हमारे चैनल
Gautam films production and raw cinema को शेयर, देखना
लाइक, सब्सक्राइब मत भूलिएगा। थैंक्स.
धन्यवाद। मैं गौतम रत्ना गौतम फिल्म्स प्रोडक्शन में आपका स्वागत करता हूं। आप हमारे प्रोडक्शन हाउस के अंदर अपना कैरियर बना सकते हैं as a film director, as a producer and actor and actress and editor and cinematographer also. और अगर आपको फिल्म से रिलेटेड कुछ भी प्रोजेक्ट आपको बनवाना है तो हमारे पास में पूरा सेटअप है, जिसमें फिल्म कैमरा है, शूटिंग लाइट्स है और एडिटिंग है, सारा ए टू जेड एक ही जगह पर आपको हमारे यहाँ पर मिल जाएगा। तो दोस्तों आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं हमारे नंबर्स पर nine eight one double zero eight five seven one four और eight five one triple zero five seven one four. हमें मेल भी कर सकते हैं Gautam films production at the rate Gmail dot com पर। धन्यवाद।